हेलो दोस्तों, तो आज हम बनाने जा रहे हैं mysorepak. उसके लिए हम यहाँ पे डेढ़ कटोरी चीनी लेते हैं। तो इस चीनी को हम एक कढ़ाई में डाल देते हैं और साथ ही हम इसमें डेढ़ कटोरी चीनी के लिए आधी कटोरी हम पानी लेते हैं। आप एक घर की कोई भी माप फिक्स कर सकते हैं और इसको थोड़ा सा चला देते हैं ताकि ये नीचे पकड़े ना। जब तक ये हमारी चाशनी बनती है तब तक हम और आगे की तैयारी कर लेते हैं mysorepak के लिए। तो यहाँ पर हम एक कटोरी, जिस कटोरी से चीनी लिए उसी कटोरी से besan लेते हैं। और ये पूरा कटोरी पूरा भरा नहीं रहता है, आधे से ज़्यादा रहता है और थोड़ा खाली रहता है उसमें। तो उसको हम इसलिए खाली रखें क्योंकि जितना खाली है उतना ही हम उसमें मैदा यूज़ करेंगे। और इसको हम चाल लेंगे। चालने से ये होगा इसमें जो भी लम्स होंगे वो भी टूट जाएगा और ये मिक्स हो जाएगा। देखिए इतना जो भी बड़े हुए पार्ट थे वो हम निकाल दिए। साथ ही उसी कटोरी से हम यहाँ पे एक कटोरी ghee लेते हैं। तो यहाँ पे हम पूरा ghee नहीं यूज़ करेंगे, आधी कटोरी ही यूज़ करेंगे। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर करिएगा। आपसे प्यारी सी दोस्तों रिक्वेस्ट है ये। तो दोस्तों ये ghee डाल करके इसको मिक्स कर लेते हैं। देखिए दोस्तों ये आधी कटोरी हमने यहाँ पे ghee यूज़ किया है, पूरा नहीं यूज़ किया है, इसे हम आगे यूज़ करेंगे। और चाशनी यहाँ पे दोस्तों हमारी लगभग तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पे दोस्तों हमें एक तार की चाशनी चाहिए mysorepak बनाने के लिए। दोस्तों मेरे तरीके से mysorepak बनाइएगा तो आपकी पहली बार में ही mysorepak एकदम परफेक्ट बन के तैयार होगा, जालीदार। तो बस ये हमें एक तार की ही चाशनी चाहिए। इस देखिए एक तार बन चुका है। इस स्टेज पे हम यहाँ पर गैस बंद कर देंगे दोस्तों। गैस बंद कर, अगर आप हैंडल कर पाइए तो ठीक है, नहीं तो फिर गैस बंद कर दीजिए। और फिर जो हमने यहाँ पे besan और मैदे का ghee में घोल बनाया है उसको इसमें हम डाल के चाशनी में मिक्स कर देंगे। पूरा घोल इसमें डाल के पहले अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे चाशनी में। और दोस्तों इसको देखिए एक तरफ ही घुमाएंगे, मिक्स करेंगे। देखिए जैसे हम मिक्स कर रहे हैं, इससे जाली अच्छी बनती है इसमें। उसके बाद जब ये मिक्स हो जाएगा फिर उसके बाद हम गैस ऑन करेंगे और इसको रेगुलर चलाते हुए पका लेंगे। दोस्तों इसको रेगुलर ही चलाना है, नहीं तो ये नीचे पकड़ने लग जाएगा। साथ ही जो हमारा ghee रखा है, हमने आधा ghee बचाया था, वो थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालते रहेंगे।
कलर इसका चेंज होने तक इसको अच्छी तरह पका लेंगे दोस्तों। देखिए थोड़ा थोड़ा यहाँ पे कलर चेंज होने लग गया है दोस्तों। तो हम इसमें घी थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे दोस्तों। थोड़ा थोड़ा करके डालने से ही इसमें जाली अच्छी बनती है एक तरफ से और घुमाने पर। तो दोस्तों हम पूरा चार बार में हम घी यूज़ किए हैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके। और जब तक अच्छा कलर नहीं चेंज हो जाता है तब तक इसको हम ऐसे पकाते रहते हैं। देखिए कलर चेंज हो गया है हमारा mysorepak का और एकदम झाग झाग बनने लग गया है, देख सकते हैं आप। बिल्कुल इस स्टेज तक हमारा ये पकाएंगे जब तक कढ़ाई ना छोड़ जाए और पूरा झागदार हो जाए। उसके बाद एक टिन लेंगे, उसमें बटर पेपर लगा करके इसको डाल देंगे। कोई गहरा बर्तन ही लीजिएगा। यहाँ पे हम दोस्तों का बच्चों का टिफ़िन लिए हैं दोस्तों। साथ ही इसके ऊपर हम यहाँ पे गार्निश के लिए पिस्ता लगा रहे हैं। आप अपने पसंद का कुछ भी लगा सकते हैं। और इसको दोस्तों दो तीन मिनट के लिए ही रेस्ट पे रखेंगे, इससे ज़्यादा नहीं। गरम गरम ही दोस्तों इस पे कट लगा देंगे, नहीं तो फिर ये काटने में टूट जाएगा। तो दोस्तों इसको आराम आराम से काटेंगे अपने पसंद के शेप पे। वैसे ये पतला और लंबा लंबा होता है। देखिए इस तरीके से लंबा लंबा हम निशान लगा लेते हैं। और देखिए कितनी जाली अच्छी बनी है और कितना परफेक्ट हमारा ये mysorepak बन के तैयार है। तो दोस्तों प्यारी सी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। Thank.